दोस्तों मैं रितेश कुमार उपाध्याय मेरे यूटूब चैनल रितेश LIC एडवाइजर में आप सभी का हर्दिक्ष्वागत इवम अभिनंदन है दोस्तों आज अपने इस वीडियो के प्रेजेंटेशन में हमारे यूटूब चैनल पर Best Single Premium Plan के नाम से एक वीडियो पड़ी हुई है उस वीडियो में उस प्रेजेंटेशन में कौन सा प्लान एड़ किया गया है वह जानकारी इस वीडियो के माध्यम से मैं देने जा रहा हूँ तो यदि आप इस जानकारी को चाहते हैं तो फिर इस वीडियो को आखरी तक ध्यान से देखते रहें दोस्तों शर्प्रथम मैं आपसे यहाँ पर कहना चाहूँगा इस प्रेजेंटेशन में मैं सिर्फ और सिर्फ Best Single Premium Plan की वीडियो में कौन सा प्लान एड़ है इसकी जानकारी देने जा रहा हूँ लेकिन किसी भी अभिकरता की सफलता या यूँ कहें कोई भी अभिकरता तभी सफल हो सकता है जब उसके पास जानकारी हो कि किसी प्लान को या किसी कांबिनेशन प्लान को ग्राहत की जरूरत के आधार पर कैसे प्रेजेंट करें तो दोस्तों आपके लिए हमारी राय यही होगी कि एक बार यह जो पुरानी वीडियो पोश्ट है जिसका टाइटल है L.I.C. में जमा करें सिर्फ एक बार और चार गुना पाएं इस वीडियो में मैंने बताया है कि ग्राहक से हम किस तरह से बात करें ताकि ग्राहक इस पॉलसी को पर्शेस कर ले तो मुझे लगता है कि आपके लिए बेहतर होगा कि एक बार यह जो पुरानी वीडियो है जिसकी डिटेल मैं इस वीडियो में देने जा रहा हूँ उसकी जानकारी को पाने के लिए यह पुरानी वीडियो जरूर देख लें आपकी सुविधा के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बाक्स में यह जो पुरानी वीडियो है इसके लिंक मैं दे दूँगा ताकि आप आसानी से इस वीडियो को सर्च कर सकें आईए अब हम समझते हैं किila वेस्ट सिंगल प्रीमियम प्लान में मैंने किस प्लान को add किया हुआ है किस प्लान की जानकारी मैंने उस वीडियो में देए है तो दोस्तों सबसे पहले वह जो । वीडियो है उस वीडियो में customer की age ली गई है 35 year अब यदि 35 year का कोई व्यक्ति है उसको यह policy देनी है तो इस policy का नाम है Single Premium Indoment Plan जिसका table number है 817 जैसा कि आप जानते ही है Single Premium Indoment Plan One Time Payment Policy है Single Premium Policy है इस presentation में जो submission लिया गया है वा 10 लाग का है और इसका जो term है वा 21 year है अब यदि आप यह जो detail है इसके साथ अगर आप policy की maturity को निकालेंगे तो वह लगभग 4 गुना आ रही है तो मैं यह उम्मीद करता हूँ कि यह जो जानकारी है यह जानकारी आपके लिए फाइरे मन रही होगी आप अपने client से अपने ग्राहक से पुराने presentation को देखकर उस इसाब से बात करें निच्छत रूप से शफलता आपको मिलेगी दोस्तों हमारे YouTube चैनल पर पहले से ही बहुत सारी ऐसी जानकारियां पड़ी हुई हैं जो आपके कारे को बेहतर करने में आपकी help कर सकती हैं जैसे में policy की information, form को कैसे भरा जाता है, किसी policy को surrender करना है, revival कराना है, यानि servicing से संबंधित जो जानकारियां हैं, वह भी हमारे चैनल पर मौझूद हैं, दूसरी जो वीमा कमपनियां हैं, उनकी कुछ योजनाओं का LIC की policy से combination दिया हुआ है LIC की किसी policy को बात कैसे शुरू करें, तो need generation की जो वीडियो दी गई है, इसके माध्यम से आप प्रभावी तरीके से अपने नए client से बात कर सकते हैं, यदि आप महसूस कर रहे हैं कि आप जितने लोगों को जानते हैं, उनका बीमा आप कर चुके हैं, और अब आपको नए client नहीं मिल रहे हैं, तो आपको घबडाने की कोई आउसकता नहीं है हमारे channel पर बहुत ही प्रभावी तरीके से दिया गया है कि आप नए prospect को कैसे खो सकते हैं, इलैसी तमाम तरह की online services प्रदान करती है agent के लिए, customer के लिए यदि premium point कोई चला रहा है तो उसके लिए, तो इन सभी online services का कैसे उप्लोग किया जाता है, यह जानकारे भी हमारा channel देता है, आप जाते हैं किसी policy की बात customer से करते हैं, और customer तरह तरह के बहाने बना देता है कि मैं policy अभी नहीं लूँगा, क्योंकि objection handling के मार्धियम से इस कारे को किया जा सकता है, तो यह जानकारे भी हमारा YouTube channel देता है, कुछ motivational videos भी हमारे channel देते हैं, जो कि आपके कारे को बहतर करने में एक energy के रूप में आपका शार्थ देती है, तो मैं तो आपसे यही कहूंगा, कि आप हमारे channel को subscribe कीजिए, और subscribe करने के साथ, बेल icon को click कर दीजिए, उसका फाइदा यह होगा, कि जब भी हमारे channel पर कोई नई video पोश्ट होगी, तो उसका एक notification मिल जाएगा, आप बेहतर work कर सकें, इसके लिए जरूरी है कि जो भी पुरानी video है, आप उसको देखिए, और उसका उपयोग अपने agency कारे में कीजिए, यदि आपको यह video अच्छी लगी है, तो प्लीज लाइक कीजिए, और साथ में comment के जरीए आप हमें जरूर बताएं, कि अब यह जो new single premium endowment plan है, यानि table number 17 है, यदि इस तरीके से grant के बात किया जाए, तो आपको क्या लगता है अब policy को sell करना कुछ आपके लिए आसान होगा या नहीं, तो जो भी है, आप comment के जरीए, आप हमें जरूर सेयर करें, मैं आपके comment का बेशबरी से इंतजार करूँगा दोस्तों आपने हमें अपना किमती समय दिया है इसके लिए मैं दिल से आपका भारी हूँ धन्यवाद, thank you very much